बहुत सबसे बड़ी बात यह है कि supreme court ने आज तमाम राष्ट्रीय चैनलों को तीखी टिप्पणी दी है कि इनके प्रवक्ताओं को संतुलित भाषा का प्रयोग करना पड़ेगा। ये टीवी चैनल इसलिए नहीं है कि ये लोगों के भावनाओं के साथ खेले, Hindu Muslim करे, हिजाब, अजान और झटका और हलाल, इन्हीं बातों पे आप रह जाएं। supreme court ने एक बहुत बड़ी तख्त टिप्पणी की है केंद्र की सरकार के ऊपर कि आपकी चुप्पी को हम देख रहे हैं और हमें आपका जवाब चाहिए कि कैसे टीवी चैनलों में, जब टीवी में डिबेट होते हैं, देश में हिंदू मुसलमान का ये जो डिबेट चल रहा है, ये जो नफरत की आंधी चल रही है, ये कैसे हो रहा है और सरकार चुप क्यों बैठी है? supreme court का ये रौद्र रूप कहीं ना कहीं 135 करोड़ भारतीयों के लिए एक बहुत बड़ी राहत की सांस है, एक ऐसी हवा है जो देश को एक नया आयाम देगी। ये रूबिका लियाकत जैसे लोग, अंजना ओम कश्यप जैसे लोग जब ये चढ़ जाते हैं बुलडोजर पे दोस्तों, और बुलडोजर पे चढ़ के आप जानते हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, और अपने डिबेट में जो नूपुर शर्मा कांड हुआ था, ये जो कन्हैया जी की हत्या हुई और इनके पीछे का जो एल्गोरिदम है, ये जो नफरत है, हर रोज एक नई नफरत, ऐसा लगता है जैसे खाने की तरह राष्ट्रीय चैनलों में परोसा जा रहा है। यहां राष्ट्रीय प्रवक्ता आते हैं कांग्रेस के, बीजेपी के, समाजवादी पार्टी के, और आके ऐसी ऐसी बीज बो देते हैं जिसका असर हमारे देश के आम नागरिक उठाते हैं। आपने वो डिबेट देखी होगी नूपुर शर्मा वाली, आपने अन्य राजनीतिक पार्टी के भी देखे, भड़काऊ बयान चारों तरफ से थे, केवल नूपुर शर्मा का ही नहीं था, चारों तरफ से भड़काऊ बयान थे। लेकिन उसका नतीजा क्या हुआ? एक गरीब टेलर, एक मेहनत कश टेलर की हत्या हुई, लेकिन ये नेता अभी भी आराम से कंबल ओढ़ के सो रहे हैं। मुझे लगता है आज supreme court ने तमाम Godi media को एक मैसेज दिया है, अब कार्रवाई होनी चाहिए। ये राष्ट्रीय चैनल नहीं है, ये बिकाऊ चैनल है। ऐसा लगता है कि ये दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की भाषा बोलते हैं, ये समाचार कहीं नहीं दिखाते, ये किसानों की हत्या नहीं दिखाते, ये किसानों की आत्महत्या नहीं दिखाते, ये किसानों के फसलों का नुकसान नहीं दिखाते, ये सड़कों पे फैले खड्डों को नहीं दिखाते, ये बेरोजगार युवकों की वीडियो नहीं दिखाते, ये कॉलेज में बढ़ती हुई फीस को नहीं दिखाते, ये आशा हेल्थ वर्कर की जो तनख्वाह नहीं मिलती है उन माताओं बहनों का दर्द नहीं दिखाते, ये ये नहीं दिखाते कि अस्पताल के गेट में कैसे लोग अपना दम तोड़ देते हैं जब एम्बुलेंस नहीं मिलता। ये ये नहीं दिखाते ये Godi media वाले कि एक बाप अपने बेटे की लाश को अपने कंधे में लेके 5 किलोमीटर तक चलता है। ये वीडियो राष्ट्रीय मीडिया, Godi media नहीं दिखाती है दोस्तों। वक्त आ गया है, इन चैनल वालों पे मुकदमे दर्ज होने चाहिए, दर्ज होने चाहिए इन तमाम एंकरों को जो गंदे सवाल पूछते हैं। इन्हें कोई अधिकार नहीं है ये हमारे धर्म के बारे में सवाल करें। और मैं शोएब जमाई जैसे सीधी बात बोलूंगा, इन लोगों के बोलूंगा, आप किसी धर्म का रहनुमा ना बने, आप कोई भी नहीं है। आप आके बड़बड़ बड़बड़ करते हैं, आप जैसे गंदे लोग अपनी गंदी बातों की वजह से दुष्प्रभाव डालते हैं। हमें नहीं सुनना है आप लोगों को। आप धर्म की चर्चा मत कीजिए, आप कोई पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर हैं तो पॉलिटिकल पार्टी की चर्चा कीजिए। धर्म का अधिकार आपको नहीं हमारे बारे में बोलने का। मैं बीजेपी के तमाम प्रवक्ताओं को, समाजवादी पार्टी के तमाम प्रवक्ताओं को और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के तमाम प्रवक्ताओं को एक सीधी चेतावनी देता हूं कि जनता की भावनाओं के साथ खिलवाड़ ना करें। आप लोग आइए, पॉलिटिकल बात कीजिए, धर्म के ऊपर बात मत कीजिए। आप लोग अपने अपने राज्यों की बात कीजिए। देश में जो नफरत का माहौल है वो आपके प्रवक्ताओं की वजह से भी है। दो ढेले का अकल नहीं है आप लोगों में। आप लोग आते हैं, नफरत की बातें करते हैं। आज माननीय supreme court को भी इंटरफेयर करना पड़ा है। मोदी जी आठ चीते लेके आ गए हैं नामीबिया से। यह राष्ट्र का न्यूज बन रहा है। आज तक एबीपी न्यूज, इंडिया टीवी, लानत है आप लोगों पे, शर्म आनी चाहिए आप लोगों पे। और आज हजारों के तादाद पे गाय मर रही है लंपी पॉक्स से, लेकिन आप लोगों की कोई रिपोर्टिंग नहीं है। जिस देश में एंबुलेंस की कमी से, डॉक्टर की कमी से, प्रजनन सुविधाओं की कमी से हमारी महिलाओं का मृत्यु हो रहा है, काल मृत्यु हो रहा है, जिस देश में सड़क के खड्डे होने से दुर्घटनाओं में लोग मर रहे हैं, उस देश में आप चीतों की कहानी बता रहे हैं, नरभक्षियों की कहानी बता रहे हैं। अगर आप में हिम्मत है, आप गौ माताएं मर रही हैं राजस्थान में, केरल में, पूरे भारतवर्ष में हजारों गायें मर गई हैं लंपी पॉक्स से, उसकी रिपोर्टिंग कब दिखाओगे? और मैं तमाम हिंदूवादी संगठनों से एक अपील करूंगा, आप लोग हमेशा गौकशी जो करते हैं उनके ऊपर इतना जोर करते हैं, मेहनत करते हैं, बराबर। आज इतनी हजारों तादाद पे गायें मर रही हैं, कहां छुप गए हैं आप लोग? जब अखलाक कांड हुआ था, कितना बीभत्स कांड हुआ था, आज तो हजारों गायें मर रही हैं, कहां है आप लोगों की रिपोर्टिंग? कहां आप लोगों का गौ रक्षा दल? कहां क्या कर रहे हैं आप लोग? आइए आप लोग सामने, मैं आह्वान करता हूं, रेबल फाउंडेशन आपके साथ है। चलिए देश के प्रधानमंत्री के पास और पूछिए, लंपी पॉक्स से हजारों गायें मर गई हैं, आप आठ चीतों का वीडियो क्या वायरल करते हो? हमारे देश में चीता इंपॉर्टेंट है क्या? हमारे देश के नागरिक इंपॉर्टेंट नहीं है क्या? हमारे देश के नौकरी का भविष्य नामीबिया से आए हुए आठ चीते बताएंगे? अरे वो चीता भी शर्मा के और घबरा के पूछ रहा है कि मैं देश में आया हूं जंगल में, या मैंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया है। लानत है आपके पब्लिसिटी पे। अरे आज supreme court ने तल्ख टिप्पणी की है कि इन प्रवक्ताओं को अब अपनी जुबान पे कंट्रोल करने की जरूरत है, और ये चेतना तो सबको हो जानी चाहिए। आप टीवी पे डिबेट करने आओ, रिलीजन पे डिबेट नहीं करोगे। अब की बार आप करोगे तो आपके घर के सामने आएंगे, फिर हम डिबेट करना भी सिखा देंगे आप लोगों को। आप हिंदू मुसलमान करोगे ना, आपकी राजनीतिक जीवन खत्म कर देंगे इस बार।
देश की बात कीजिए, देश हित की बात कीजिए, बढ़ती हुई फीस की बात कीजिए। स्कूल और कॉलेज की इतनी फीस बढ़ जाती है, आप लोगों के मुंह में दही जम जाता है। कहां रूबिका लियाकत? कभी आपने दिखाया कि स्कूल के जो अभिभावक हैं, जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, वो आज कितने मुश्किल दौर में हैं? ये प्राइवेट स्कूल मनमानी फीस कर रहे हैं, इसके ऊपर रजत शर्मा का जनता का अदालत कभी कोई एपिसोड करेगा क्या? आप लोग देश हित में बात नहीं करते हैं, आप लोग केवल हिंदू मुसलमान का फसाद बना के चलते हैं। पूरे देश को आग लगाने वाली ये Godi media है और इस पर पुरजोर विरोध होगा। आप जानते हैं हिमाचल प्रदेश में सेब के किसान कितने मजबूर हैं, कितने परेशान हैं, आप जानते हैं, लेकिन आप दिखाते हैं अडानी जी बन गए विश्व के दूसरे सबसे बड़े उद्योगपति। जाओ जाके हिमाचल प्रदेश के सेब किसानों की हालत देखो, जहां अडानी जी रद्दी के भाव में उनका सेब खरीद रहे हैं, लेकिन तुम नहीं दिखाओगे। तुम्हारे अंदर हौसला नहीं है ईमानदारी का। आज supreme court को आना पड़ा, अब देश की जनता सड़कों पे उतरेगी। बहुत हुआ तुम्हारा Hindu Muslim, वापस आओ धरातल पे। स्कूल कॉलेज के फीस बढ़ रहे हैं, तुम लोग चुप बैठे हो, बिके हुए पत्रकार और दलाल हो तुम लोग। तुम लोग दलाल हो जो इस देश को एक गलत पिक्चर दिखा रहे हो। महंगाई दिखाने में दम नहीं है, सीएनजी की बढ़ती हुई कीमतों में तुम चुप बैठे हो। आठ चीते लेके आए हो ना, अरे वो तीन भगोड़ों को ले आओ ना, वो जो गुजरात के भगोड़े हैं, भूल गए क्या? नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, अरे उनको ले आओ ना। भारत की अर्थव्यवस्था में कुछ फर्क तो आएगा। देश का हजारों करोड़ लेके भाग गए और तुम आठ चीता लेके खुश हो रहे हो। अरे हमें चीते बाघ शेर नहीं चाहिए मेरे भाई, हमें वो घोटालेबाज चाहिए जो देश का पैसा लेके भागा है। कब लाओगे उनको, कब दिखाओगे उनके ऊपर रिपोर्टिंग? है तुम्हारे अंदर हिम्मत? नहीं है तुम लोगों की इच्छा शक्ति, रीढ़ की हड्डी कमजोर है, कैंसर की तरह रोग घस गया तुम लोगों का दलाली करते हुए। लेकिन ये देश अब तुम्हें नहीं सहेगा। Godi media, हम तो शुरू से बोलते हैं और आप Godi media को मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा, मुंहतोड़। मैं रेबल फाउंडेशन से Rebel sadanand patil, किसानों के हक की आवाज के लिए आप धरातल पे काम होंगे। स्कूल के बच्चों की जो फीस बढ़ रही है, आप मीडिया को दिखाना होगा, नहीं तो मीडिया के घर पे जो ये मीडिया चैनल वाले हैं ना, अब इनके घर जाएंगे हम लोग और हजारों मां बाप को लेके हमारी न्यूज दिखाओगे रूबिका लियाकत, या केवल Hindu Muslim किसानों को आतंकवादी दिखाओगे? यही तुम्हारी रिपोर्टिंग है। रंग बिरंगे कोट पहन के आ जाते हो, किसान पिज्जा खाता है, तुम्हारे पेट में दर्द होता है, तुम देश को बताओ तुम रंगीन कोट कैसे पहनते हो और किसान पिज्जा क्यों नहीं खाएगा? है हिम्मत? भाग खड़े हुए थे तुम किसान आंदोलन में। अंजना ओम कश्यप अभी पटना से भागती हुई नजर आई और जी टीवी इंडिया टीवी के लोग तो हमें देख के भागते हैं, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। लेकिन अब supreme court ने भी हमारा साथ दे दिया है, हम लोगों की मेहनत रंग ला रही है दोस्तों। ये Hindu Muslim सिख ईसाई वाला विवाद खत्म, अब महंगाई के ऊपर बात होगी।
स्कूल के फीस के ऊपर बात होगी और ये जो नकली नेता है इनका पर्दाफाश होगा। और कोई भी नेता अगर टीवी चैनल में आके अब हिंदू मुसलमान करेगा तो इनकी भी खैर नहीं, अब इनके घर तक चलना पड़ेगा हमें। इन्हें डर होना चाहिए। ये देश को विभाजित कर रहे हैं दोस्तों, ये देश को नीलाम कर रहे हैं। एक और एक ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो देश के तमाम कंपनी को बेचे जा रहे हैं। गुजरात के तीन भगोड़े आज तक ये पकड़ नहीं पा रहे हैं। गुजरात के मुंद्रा पेट में, पोर्ट में, बंदरगाह में इक्कीस हजार करोड़ का ड्रग्स, और माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का चेहरा और बोली जम जाता है, हमें दुख होता है। आखिर इतनी बड़ी ड्रग्स की खेप क्या हमारी युवा नस्लों को खत्म नहीं करती? कहां से आ रही है? आज मुंबई में पकड़े जा रहे हैं। बीजेपी शासित प्रदेशों में इतनी बड़ी बड़ी ड्रग्स की खेप कैसे पकड़ी जा रही है? मुंबई में हजारों करोड़ का ड्रग्स, मुंबई में कौन सी सरकार है? गुजरात में तो बीजेपी की सरकार है। लगातार ड्रग्स कैसे आ रहे हैं? इनके ऊपर कोई टीवी वाला रिपोर्ट क्यों नहीं बनाता? आज हम वीडियो बनाते हैं, जाते हैं, हमारे कैमरे छीन लेते हो, हमारे वीडियोस की रीच रोक देते हो। तुम क्या क्या रोकोगे? हम स्वराज आंदोलन से हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के वंशज, तुम्हारे अंदर दम नहीं हमें रोकने का। हिमाचल परिवर्तन करके दिखाएंगे, याद रखना। उल्टी गिनती शुरू, खुलेआम चैलेंज। एक बात मैं बता रहा हूं, धर्म के नाम पे हमें मत लड़ाओ। ये बहुत सुंदर मुल्क है, यहां कोई दिक्कत नहीं है। महंगाई से जूझ रहे हैं हम लोग। अगर तुम लोगों में जरा सी भी शर्म हो ना, आम आदमी को सीएनजी की कीमतों से राहत दो। हम लोगों ने जिंदा चिताएं देखी हैं, हमने देखी है कि लोग अपने मां बाप के शव को छोड़ के भागे हैं। हम ये दिन कभी नहीं भूलेंगे। हमने देखा है मजदूरों के साथ तुमने क्या किया है, हमने देखा है कोविड में तुमने हमारे ऊपर किस तरह से हंटर और चालान चलाए। ये देश इन चीजों को नहीं भूलेगा। अब हिंदू मुसलमान का मसला नहीं है, ये देश अब जीने की राह पे बहुत मुश्किल में चल रहा है। अब हमें छेड़ोगे धर्म के नाम पे, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। दोस्तों ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा आज।